राजस्थान से सोनिया गांधी ने राज्यसभा के लिए नामांकन कर दिया है। इसे लेकर पूर्वी डिप्टी सीएम सचिन पायलट ने प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा है, सोनिया गांधी जी ने आज हम सब के आग्रह पर राजस्थान से राज्यसभा के उम्मीदवार के तौर पर नामांकन भरा है। ये राजस्थान के लिए बड़ी खुशी की बात है और कांग्रेस जनों के लिए एक खुशी का मौका भी, क्योंकि उन्होंने राजस्थान को चुना है एक सांसद बनने के लिए। सचिन पायलट ने कहा कि इससे कार्यकर्ताओं में ऊर्जा का संचार होगा। अभी लोकसभा का चुनाव है, इससे एक सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा प्रदेश में भी और कार्यकर्ताओं में भी। आगे सचिन पायलट ने कहा कि जो यह किसान आंदोलन कर रहे हैं, ये सरकार की जिद है। सरकार के अड़ियल रवैये के कारण समाधान नहीं हो पा रहा है। सचिन पायलट ने कहा कि कांग्रेस पार्टी ने यह घोषणा की है कि छत्तीसगढ़ के अंदर हमारी सरकार बनी तो हम एमएसपी को एक कानूनी प्रावधान बनाएंगे। किसानों को लागत के हिसाब से अपना पैसा नहीं मिल रहा है। हमने वादा किया है कि एमएसपी को लागू कर देंगे, जबकि यह केंद्र सरकार है जो किसानों को हितैषी बनाती है। वहीं किसान लगातार आंदोलन कर रहे हैं। किसानों के हितों को ताक पर रखकर तीन काले कानून बनाए। डेढ़ साल किसानों ने आंदोलन किया और काफी लोगों ने अपनी जान गंवाई और केंद्र सरकार ने यह वादा किया था कि एमएसपी पर कानून बनाएंगे। अब सरकार का कार्यकाल खत्म हो रहा है, सरकार को अपने वादे पर खरा उतरना चाहिए था। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए जुड़े रहे India News rajasthan के साथ।